हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आप देख रहे हैं नो नेम ओनली aim. तो फाइनली फ्रेंड्स, जो NEET Counselling की डेट एक्सटेंशन थी वो एंड हो चुकी है। सेवनटीन्थ को एक नया शेड्यूल अनाउंस हुआ है जिसके अंदर आपको कॉलेजेस के नेम सेलेक्ट करने के लिए डेट्स दी गई है, प्रोविजनल मेरिट लिस्ट की भी डेट दी गई है और जितने भी आगे की प्रोसेस होंगी एडमिशन की उस सभी की डेट्स दी गई है। तो यहाँ पर अभी जो डेट्स अनाउंस हुई है ये सिर्फ MBBS और BDS course के लिए अनाउंस हुए हैं। जितने भी अदर देन MBBS और BDS courses हैं उनके डेट्स बहुत जल्द अनाउंस होंगे। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं, publication of general list of registered candidate, जो भी स्टूडेंट्स ने रजिस्ट्रेशन किया है चाहे वो कोई भी कोर्स के लिए हो, B D S, B H M S, B A M S और भी BSc nursing, तो इनकी जनरल लिस्ट जो है तो ये नाइनटीन्थ को डिक्लेयर होंगी, यानी कल नाइनटीन्थ को। ओके, उसके बाद प्रोविजनल मेरिट लिस्ट भी डिक्लेयर होंगी जिसके अंदर आपकी स्टेट रैंक ये वो चीज़ें आएंगी। ओके, ऑल इंडिया रैंक और भी इंफॉर्मेशन। तो यहाँ पर आपकी कैटेगरी वाइज रैंक भी डिक्लेयर होंगी, OBC category wise rank, for example आपकी एससी कैटेगरी है तो उसकी रैंक, और जो ज-, आपकी ऑल इंडिया रैंक तो रहेंगी। ओके, उसके बाद publication of seat matrix for B M B B S and B D S, मतलब सीट मैट्रिक्स के अंदर आपके कौ-, कौन-कौन से कॉलेजेस में कितने सीट्स है ये डिक्लेयर होगा, वो ट्वेंटी को होंगी, ट्वेंटी जनवरी को। उसके बाद online preference choice filling process for M B B S and B D S course only, तो ट्वेंटी वन से ट्वेंटी एट के बीच आपको जो है तो कॉलेजेस सेलेक्ट करने को मिलेंगे। मतलब आप किस कॉलेज को फर्स्ट प्रेफरेंस, सेकंड प्रेफरेंस, इस तरह से आपको ट्वेंटी वन से ट्वेंटी एट के बीच प्रेफरेंस सेलेक्ट करना पड़ेगा। ओके, तो उसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट है step, declaration of selection list of CAP round one. तो कैप राउंड वन की जो सिलेक्शन लिस्ट है वो डिक्लेयर होंगी थर्टी फर्स्ट जनवरी को आफ्टर फाइव पी एम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पूरा शेड्यूल है। तो उसके बाद फिजिकल ज्वाइनिंग वन फेब से तो सेवन फेब्रुआरी तक आप कर सकते हैं। तो ज्वाइनिंग फिजिकली आपके डॉक्यूमेंट सबमिट करना होंगे कॉलेज में और कॉलेज की फ़ीस पे करना होंगी। अगर आप, अ, करना चाहते हैं तो कर सकते हैं एडमिशन। आगे की अगर आप नहीं करना चाहते तो ये क्या है यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिलिंग ऑफ रिटेंशन फॉर्म, मतलब अगर आपको वो कॉलेज लेना है जहाँ पर भी आपका अलॉटमेंट हो चुका है फर्स्ट राउंड के अंदर, तो वो आपको जो है तो रिटेंशन फॉर्म फिल करना होता है। उसके बाद यहाँ पर नोट दी गई है, अ, मतलब कोई भी हॉलीडेज़ नहीं है बीच के अंदर, अगर हॉलीडे है भी तो वो भी as a working day consider किया जाएगा। नोट और सेकंड नोट जो है तो यहाँ पर candidate who are eligible for MBBS and B H B D S course can only fill the preference form. मतलब जो स्टूडेंट्स को कट ऑफ क्वालिफाइंग मार्क्स से ज़्यादा मार्क्स है वही जो है तो एलिजिबल है प्रेफरेंस फॉर्म फिलअप करने के एलिजिबल। मतलब क्वालिफाइंग मार्क्स से अगर आपको कम मार्क है तो आप प्रेफरेंस फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते एमबीबीएस और बीडीएस का। ओके, उसके बाद यहाँ पर कुछ प्रोसेस दी गई है। Online preference choice filling first point के अंदर दिया गया है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं will be only on time, मतलब आप टाइम पे फिल करेंगे जो यहाँ पर टाइम दिया गया है। तो यहाँ पर टाइम है 21 से 28 के बीच आपको प्रेफरेंस फिलअप करना है। और यहाँ पर देखिए this preference will be used for CAP round 1 and all subsequent rounds including mop up round and upgradation of college if any. मतलब आपको जो है तो अपग्रेड करने को मिलेगा जो भी आप फर्स्ट राउंड के लिए प्रेफरेंस फिलअप करेंगे। लेकिन एक बार जब आपका option form preference form lock हो जाएगा तो फिर आपको चेंज करने को नहीं मिलेगा कोई भी। तो ये आपको ध्यान में रखना है। Filling of retention form submission. If candidate who has been allotted the seat wishes to participate in next, next rounds should not fill the status retention form. मतलब अगर आप फर्स्ट राउंड में अलॉट हो चुके हैं लेकिन आपको सीट नहीं लेना है फर्स्ट राउंड वाली, तो आप रिटेंशन फॉर्म फिल नहीं करेंगे। ओके, अगर आपको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट होती है लेकिन आप दूसरे राउंड्स में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, वो ही लेंगे जो फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट होंगी, तो उसके लिए आपको रिटेंशन फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है शेड्यूल के अंदर। और ये जो शेड्यूल है B M S, B H M S, B U M S और अदर कोर्सेज़ का, वो भी बहुत जल्द अनाउंस होगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। आगे की अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।